नमस्कार दोस्तों, Rulaniya classes यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। और जो हमारे नए मेहमान हैं उनसे निवेदन है कि अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और जो सब्सक्राइब का लाल बटन बना हुआ उसको प्रेस करके उसको ब्लैक कर दीजिए और पास में जो बेल आइकन बनी हुई उसको भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाले जो लेटेस्ट वीडियो है उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान नर्सिंग कौंसिल जो परीक्षा नहीं करवा रही है फाइनल ईयर की, यानी जो थर्ड ईयर की है gnm की, उसके बारे में। तो दोस्तों देख सकते हैं कि 11 माह से परीक्षा का इंतजार, छात्रों का भविष्य अधर में। ये जो राजस्थान पत्रिका की न्यूज़ है जो मैं आपको बता रहा हूँ और इसके लिए मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी प्रोवाइड कर करवा दूंगा और जानकारी भी दे दूंगा कि कब ये प्रकाशित हुई थी और डायरेक्ट उस लिंक पर भी जाकर आप ये न्यूज़ देख सकते हैं। तो 13 अक्टूबर से प्रस्तावित परीक्षा फिर स्थगित कर दी है। आरएनसी ने जो थर्ड ईयर की एग्जाम होने वाली थी gnm की, उसकी परीक्षा तिथि वो 13 अक्टूबर से प्रस्तावित की थी, लेकिन उसको फिर स्थगित कर दिया, यानी टाल दी है। ये कारण यही मान सकते हैं कि जो चुनाव प्रक्रिया उसमें जो कर्मचारी लगा दिए या फिर अन्य जो भी इंटरनल उनके कारण है वो हो सकते हैं। लेकिन इसका जो खामियाजा है वो हमारे जो जुड़े हुए इस चैनल से जुड़े हुए साथी हैं या फिर अन्य जो साथी हैं उनको भुगतना पड़ रहा है। तो gnm तृतीय वर्ष के विद्यार्थी परेशान, 2017 में पूरा होना था कोर्स। इसकी जो न्यूज़ है वो न्यूज़ आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हैं कि gnm के 3 साल के कोर्स को 4 साल पूरे होने के बावजूद अभी तक फाइनल परीक्षाएं बाकी हैं। यानी जो gnm का 3 साल का कोर्स होता है और उसमें लगभग 6 या 7 महीने की इंटर्नशिप होती है, लेकिन इस कोर्स को 4 साल हो चुके हैं, लेकिन अभी तक इसकी जो थर्ड ईयर की एग्ज़ाम है वो नहीं हुई है। तो यानी अगर ये एग्ज़ाम नहीं हो रही है तो जो हमारे साथी हैं उनका 1 साल बर्बाद हो चुका है। बावजूद अभी तक फाइनल परीक्षाएं बाकी हैं। राजस्थान नर्सिंग कौंसिल बार बार परीक्षा अटका रही है। हाल में 13 अक्टूबर से प्रस्तावित परीक्षाओं को एक बार फिर स्थगित कर दिया है। बाड़मेर में दूर दराज से आकर नर्सिंग का प्रशिक्षण लेने वाले विद्यार्थी परीक्षा का इंतजार कर रहे हैं। उनके प्रशिक्षण का समय पूरा हो चुका है, लेकिन तृतीय वर्ष की मुख्य परीक्षा नहीं होने से प्रशिक्षणार्थियों को आर्थिक नुकसान के साथ साथ मानसिक परेशानी झेलनी पड़ रही है। ये अकेले बाड़मेर की परेशानी नहीं है, अन्य जो भी जैसे जयपुर है, अन्य बात करें हम चूरू है, पाली है, जहाँ भी हो वहाँ पर जो परीक्षार्थी हैं उनकी भी परीक्षा नहीं हो रही है तो उनको भी ये परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। और आगे हम देखें तो इसकी न्यूज़ को, नर्सिंग स्टूडेंट्स की परीक्षा तय समय पर हो जाती तो अभी तक इंटर्नशिप भी पूरी हो चुकी होती।
लेकिन परीक्षा नहीं होने के कारण अभी तक इनका जो इंटर्नशिप है वो नहीं हो पाई। अगर अभी जो वैकेंसी आ जाती है तो उसमें ये फॉर्म नहीं भर पाएंगे, तो इनके लिए नुकसान की बात है, यानी इनके भविष्य के साथ ये खिलवाड़ हो रहा है। 2014 में हुआ था इनका प्रवेश। तो gnm प्रशिक्षण के 3 साल के कोर्स के लिए स्टूडेंट्स ने 2014 में प्रवेश लिया था। इसमें से करीब 100 से अधिक जो विद्यार्थियों की आखिरी साल की परीक्षा अटकी हुई है। कोर्स की 3 साल की अवधि नवंबर 2017 में पूरी हो चुकी है, लेकिन परीक्षा नहीं होने से विद्यार्थियों का भविष्य अधर में लटक गया है। यानी नवंबर 2017 में 3 साल पूरे हो चुके हैं, यानी नवंबर में 2017 में परीक्षा हो जानी चाहिए थी, लेकिन अब नवंबर 2018 लगभग 1 साल पूरी होने वाली है, तो इनके लिए 1 साल बर्बाद कर दिया है आरएनसी ने। तो इसकी अब बात करें आर्थिक नुकसान की, तो बाड़मेर में बाहर से आकर प्रशिक्षण ले रहे छात्रों को परीक्षा समय पर नहीं होने से आर्थिक नुकसान उठाना पड़ रहा है। अवधि से अधिक समय तक यहाँ रहने वाले छात्रावास नहीं होने से किराए का कमरा लेकर रहते हैं। प्रशिक्षण केंद्र आने के साथ अन्य परेशानियां भी झेलनी पड़ रही है। एक दो विद्यार्थी ऐसे भी हैं जिनका खर्चा उनके रिश्तेदार उठा रहे हैं। ये तो दोस्तों, ये तो परीक्षा से जुड़े हुई है, लेकिन जो राजस्थान के अंदर एक सेकंड ग्रेड होने वाली थी, gnm सेकंड ग्रेड, उसका भी अभी तक कुछ अता पता नहीं है कि कब होगी वह, उसका क्या प्रोसेस चल रही है, अभी तक उसका कोई लेना देना नहीं है। गवर्नमेंट सिर्फ चुनावी साल के अंदर ये वैकेंसीज निकालती है और वो भी लटका के छोड़ देती है, और विद्यार्थी उसके बारे में उस वैकेंसी को लेकर परेशान होते रहते हैं, लेकिन गवर्नमेंट को उससे लेना देना नहीं है। गवर्नमेंट को केवल अपने वोट चाहिए, वोट के लिए वैकेंसी निकालती है। बाकी उनका गवर्नमेंट का जो मकसद है विद्यार्थियों, जो भी परीक्षार्थी हमारे साथी, उनको रोज़गार देने का नहीं है। तो दोस्तों इस वीडियो में केवल इतनी ही बात करें। अगर वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगे, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इसी प्रकार की न्यूज़ लेटेस्ट एग्जाम से जुड़ी हुई, लेटेस्ट वैकेंसी से जुड़ी हुई पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतनी ही बात करेंगे। मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।